Hello friends, welcome to channel BullTrack. दो मिनट में जाने सीरीज में आज का टॉपिक है IV यानी Implied Volatility. तो दोस्तों, क्या है वो खास बातें Implied Volatility के बारे में जिसे हर ट्रेडर को जानना चाहिए? पहली चीज कि हर ऑप्शन का अपना खुद का IV होता है। तो अगर Nifty के अलग-अलग स्ट्राइक के ऑप्शन हैं तो सबका IV अलग होगा। दूसरा फैक्ट यह है कि IV डायनेमिक होता है, यानी कि वो हर पल बदलता रहता है। और इसकी वैल्यू कौन डिसाइड करता है? तो इसकी वैल्यू मार्केट, बाजार डिसाइड करता है। जैसे प्राइस को, ऑप्शन के प्राइस को बाजार डिसाइड करता है, तो IV को भी बाजार डिसाइड करता है। IV हमेशा परसेंटेज में एक्सप्रेस किया जाता है। तो अगर किसी ऑप्शन की IV आपको 19 दिखा रहा है या 20 दिखा रहा है तो इसका मतलब वो 20% है। IV आप कहाँ देख सकते हैं? आप एक्सचेंज की साइट पे जाएंगे तो वहां पर आप IV आपको दिख जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये IV का कॉलम है। किसी भी स्ट्राइक का आप IV यहाँ पे आके देख सकते हैं। अगर किसी ऑप्शन के IV में उछाल आता है, मान लीजिए 19% से बढ़ के 25% हो जाता है, तो इसका मतलब होता है कि उसके स्टॉक प्राइस में भी बड़ी मूवमेंट आने वाली है, बाजार ये उम्मीद लगा रहा है। अगर IV घट के घटता है, मान लीजिए 19% से होके 15% हो जाता है, तो इसका मतलब ये हुआ कि उस स्टॉक प्राइस में अब मूवमेंट थोड़ी छोटी-छोटी होंगी पहले के मुकाबले। इसलिए IV को हम यूज करते हैं स्टॉक की रेंज प्रेडिक्ट करने के लिए। दोस्तों IV के साथ एक पैटर्न को ऑब्जर्व किया गया है कि जब कभी स्टॉक का प्राइस तेजी से गिरता है तो IV उतनी ही तेजी से बढ़ता है। हालांकि ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, बट ये जनरली अगर आप मार्केट को ऑब्जर्व करते हैं तो ये पैटर्न आप पाएंगे। अब हम बात करते हैं कि ऑप्शन के प्राइस में और IV में क्या संबंध होता है। अगर हम कॉल ऑप्शन की बात करें, कॉल ऑप्शन का प्रीमियम तब बढ़ता है जब उसका स्पॉट प्राइस बढ़ता है या उसका ऑप्शन का IV बढ़ता है। उसी तरीके पुट ऑप्शन की बात करें तो पुट का प्रीमियम बढ़ता है जब स्पॉट का प्रीमियम घटता है या IV बढ़ता है। तो आप देखें ऑप्शन चाहे कॉल हो या पुट हो, अगर IV बढ़ेगा तो ऑप्शन का प्रीमियम भी बढ़ना चाहिए। अगर आप ऑप्शन बायर हैं तो आप चाहेंगे कि आपका IV बढ़े, अगर आप ऑप्शन सेलर हैं तो आप चाहेंगे कि आपका IV घटे। दोस्तों अगर IV को आप और डिटेल में स्टडी करना चाहते हैं तो ऊपर दिए हुए लिंक पे क्लिक करके हमारा IV का डिटेल्ड वीडियो देखें। और अगर अभी तक आपने हमारा app call and put analyser download नहीं किया है तो प्लीज प्ले स्टोर में जाके उसे डाउनलोड करें। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।